वेलो गाइस वेलकम बाग चुमारे चानल कनपरिया इन कैनडा उमीद करता हूं कि आप सब अच्छे हैं और आज की जो वीडियो ने करके आया है वह है टाइपस ऑफ एक्सप्रेस एंट्री मुझे जाते हैं मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था बेसिकली जो मैंने एक इंट्रडक्शन दिया था कि एक्सप्रेसिंट्री होता क्या है और उसमें मैंने मेंचन किया था कि टाइपस ऑफ एक्सप्रेसिंट्री क्या है और मैंने आपको यह भी कहा था कि जो चीजे मैं मैं में मेंचन कर रहा हूं इस वीडियो में आपको एक एक वीडियो इसके बारे में जालते हैं कि आखिर यह होता क्या है और इसमें अप्लाई करने के लिए क्या-क्या रिक्वार्मेंट्स है तो आपको दसा मेरी स्क्रीन पर दिख रहा होगा तो अगर आप यहां पर देख रहे हैं देखिए है से मैं अब बता है और इसको क्लास स्वेटरयो पर रिपने के लिए और सबसेआ जिया होता है प्लाई सबसे ज़्यादा तो आप इसके अंडर में लगाएंगे जो इसके अंडर में लगाते हैं अब इसे बात करते हैं रेक्वार्मेंट क्या होती है सबसे पहला आता है लाइंग्विज जानी के आपको पता आइल्स का जो एक्जाम देते हैं अगर आपकी जो जॉब है कैनेडा में फॉर केनेडीन एक्सपिरेंस इप इस नॉक ओ और नॉक ए तो आपका मिनिम्मम रिक्वार्मेंट जो होता है इंग्लिश का या फ्रेंच का वह 7 होता है अगर आपकी लेवल की जॉब है तो आपको रिक्वार्मेंट इस फाइव होना ही होना चाहिए फिर बात करते हैं इसमें आपका एटलीस 7 होना ही चाहिए 7 से नीचे है तो बेसिकली चांसे कम है कि आप प्यार लगा पाएंगे या फिर आप इलिजिबल ही नही ही है और जो हमारे ट्रेट प्रोग्राम है उसमें आपका फाइव चाहिए आपको स्पीकिंग अनलिस्निंग में और फोर चाहिए रीडिंग और राइटिंग में अब नेक्सी बात करते हैं कि कौन-कौन से जो वर्क टाइप होते हैं वह एलिजिबल होते है करेंडिया एक् इसके बाद आता है आपको कितना होना चाहिए या कैसे आप एक्स्पीरेंस है वह वालिड है कि नहीं क्लास वान इर इन कैनडा इन लास्ट त्री यह इंगर कॉंशन फॉल टाइम और पार्ट ताम इसका मतलब है पिछले तीन सालों में इन टोटल आपके पास एक साल का एक जिól है अधिन था जिडै ए गातली है जैन आपको शह वाल्याम का उन्पनिकिन कॉछन ओता है और ऐह तो आपका वेडिश्य कि क्रम ओन्राट है पिछले पांच सालों में आपको दो साब कर साम की है जा đầu आपको अ आपके पास है तो एक तरीके से आपके लिए जो फेटरल ट्रेड प्रोग्राम होता है उसके लिए आपको या तो कैनेडा किसी कंपनी से आपको जॉब ऑफर हो में अधर कर रहे हैं तो फिर आप अपको अपनेडा की से आपको इसके लिए प्रवाइ नहीं कर सकते आफ लास आ जो आपका requirement है for federal skill worker उसमें आपको secondary education required है basically आपने at least 12th और graduation तो किया ही हो and you can get more selection criteria points for post-secondary education तो अगर आपने PG diploma करा या master's करा उसके additional point मिलते हैं जो कि recommended है क्योंकि points बढ़ जाते हैं उससे और federal skill trade के लिए आपको requirement नहीं है अगर आपके पास education नहीं है तो इना उसके भी लगा सकते हैं आपको सिर्फ वो certificate चाहिए इस field में आप यह लगा रहे हैं अगर आपको इससे related कोई भी questions है तो आप basically मुझे नीचे comment करके बता सकते हैं सब्सक्राइब कर सकते हैं नेक्स वीडियो जो बनाऊंगा मैं बनाने वाला हो कि eligibility criteria कैसे चेक करते हैं अगर नहीं है तो आप कैसे अपने आपको कर सकते हैं और आगे लेकर करके यह भी आऊंगा कि जो नॉक मैंने कि नॉक कोड क्या होता है बहुत सारे लोगों को नहीं पता है कि नॉक ओ एबी क्या होता है तो वह भी एक वीडियो बनाऊंगा मैं ताकि आपको एक्समेल कर सेखूँ कि आपकी जो जॉब है वह किस नॉक लेवल के अंडर आती है नॉक बेसिकली नैशन अशन उक्यूपे अगर आप स्टूडल विसा लगा रहे हैं तो उसकी भी सेरीज मैं चला रहा हूं वह भी आपको प्लोड कर रहा हूं और आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं और बहुत जल देंडेंस्टाग्राम पर लाइफ भी आने वाला हूँ आईडी वहां पर अपनी दे दूगा और कोई भी क्वेस्टेंस और कॉमेंट्स और सजेस्टेंस और प्लीज देचे बताएं लाइक शेयर और सब्सक्राइब थैंक यू वरी मिच वरी सपोर्ट और गुड़ लग फो यू कैनडा प्यार तेक यह थैंक यह